प्रिय पशु पालकों, आज मैं आपको पशुओं में होने वाले एक रोग खुरपका मुंहपका के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। यह एक चेपी रोग है और इसके जीवाणु मुख्यत्वे हवा, पानी और चारे के माध्यम से ही फैलते हैं। एक तंदुरुस्त पशु रोगिष्ट पशु के संपर्क में आने से यह रोग फैलता है और धीरे धीरे पूरे गांव में फैल जाता है। इस रोग में मृत्यु दर तो बहुत ही कम होता है, लेकिन दुधारू पशु के दूध उत्पादन और उसके गर्भाधान प्रक्रिया में खूब विक्षेप आता है। पशुपालक हैरान हैरान हो जाता है और आर्थिक नुकसान भी बहुत होता है। पशुपालक मित्रों, इस तकलीफ से आपको बचना है तो ये वीडियो में मैंने बहुत अच्छी जानकारी दी है और ये वीडियो मैं ज़्यादा समय न गंवाते हुए स्टार्ट करना चाहता हूँ। सबसे पहले हम इस रोग के लक्षण के बारे में सोचेंगे। प्रथम मुंह में फुंसिया या फोड़े होते हैं। फुंसिया या फोड़े फूटने पर उसमें से गंदा पानी यानी गंदा द्रव्य निकलता है और मुंह में छाले पड़ते हैं और मुंह हिलाने पर चपचप जैसा आवाज़ भी आता है। बुखार बढ़ जाता है, 104 से 106 डिग्री तक फ़ारेनहाइट तक बढ़ जाता है। पशु को दर्द होता है, इसलिए वह खाना पीना बंद कर देता है, जुगाली भी करना बंद करता है। फिर इस रोग की असर पैर में भी होती है, जब वो पैर चाटता है। पैर में भी छाले पड़ते हैं, खुर में भी कीड़े पड़ते हैं, खुरों के कवच भी निकल जाते हैं और पशु लंगड़ाते हुए चलता है। इस रोग की असर थन पे भी होती है। तो फ्रेंड्स, इस रोग से पशु को क्या नुकसान होता है? पशुओं में वीकनेस आ जाती है, उसकी रोग प्रतिकारक शक्ति भी घट जाती है, प्रजनन प्रजनन क्षमता भी घट जाती है और दूध उत्पादन में एकदम कमी होती है। आ, तो नंबर दो पे हम इस रोग के ट्रीटमेंट के बारे में सोचेंगे। सबसे पहले हमें पोटेशियम परमैंगनेट के घोल से रोगिष्ट पशु का मुंह और खुर साफ करने चाहिए। मुंह के मसूड़ों में और जीभ पर बोरोग्लिसरीन लगाना चाहिए। पैर के खुर में टिंचर आयोडीन लगाकर ड्रेसिंग करना चाहिए। बुखार कम करने के लिए एंटीबायोटिक इंजेक्शन एमोक्सिसिलिन लगाना चाहिए। दर्द कम करने के लिए दर्द शामक इंजेक्शन नोवाल्जिन लगाना चाहिए। भूख लगने के लिए पूरक इंजेक्शन बेलाबिल भी लगा देना चाहिए। साथ ही साथ वीकनेस कम करने के लिए नॉर्मल सलाइन विथ इलेक्ट्रोलॉन इलेक्ट्रोलाइट्स भी देना चाहिए, इंट्रावेनस देना चाहिए। इससे पशु में रोग प्रतिकारक शक्ति यानी इम्यूनिटी बढ़ सकती है। फ्रेंड्स, तीसरे दौरे में हम इस रोग के महत्व के पहलू पर विस्तार से बात करेंगे और वह पहलू है सावधानियाँ, यानी रोग के पहले और रोग आने के बाद की महत्व की सावधानियाँ, यानी prevention and protection before and after disease. पहले हम सोचेंगे रोग आने के पहले रखने वाली सावधानियाँ, इसे प्रिवेंशन ऑफ डिसीज भी कहते हैं। इसमें एफएमडी के रक्षा वैक्सीन आता है, वह साल में दो बार लगाना पड़ता है। प्रथम चार मास की उम्र में लगाना पड़ता है, फिर दूसरा डोज यानी बूस्टर डोज एक मास के बाद लगाना पड़ता है। फिर रेगुलरली हर छः महीने पर यह वैक्सीन लगाना पड़ता है। गाय भैंस में उसका डोज है थ्री एम एल सबक्यूटेनियसली और यह वैक्सीन हमेशा ठंडक में रखना चाहिए और लगाने वक्त ही उसे तुरंत ही लगा देना चाहिए। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे एफएमडी रोग आने के बाद की सावधानियाँ। रोग आने के बाद की सावधानियाँ। नंबर एक पे रोगिष्ट पशु को स्वस्थ पशु से अलग बांधना चाहिए और उसे घास पानी अलग बर्तन में पिलाना चाहिए और बर्तन भी फिनाइल से साफ करने चाहिए। नंबर दो पे पशुशाला में कॉस्टिक सोडा या चूने से छिड़काव करें। नंबर थ्री, रोगिष्ट पशु को नजीक के तालाब में न जाने दें। नंबर चार पे दूध दोहने वाले के हाथ और कपड़े हमेशा साफ सुथरे होने चाहिए। नंबर पाँच पे ऐसे पशु को खुराक में हरा चारा और पकाए हुए चावल के साथ गुड़ मिक्स करके खिलाना चाहिए। नंबर छः, तुरंत ही नज़दीकी पशु चिकित्सक का संपर्क करें। और फ्रेंड्स, लास्ट में इस वीडियो को विराम देते हुए मैं आपको विनती करता हूं कि आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो आज ही सब्सक्राइब कीजिए। बाजू वाला बटन यानी बेल आइकन, घंटी वाला बटन को भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाले नए वीडियोज़ आपको सबसे पहले देखने को मिले। धन्यवाद, आभार।